Hello dear students, welcome back to my study medal channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग देखने वाले हैं राज्य शासन कैसे कार्य करती है, यानी कि राज्य सरकारें कैसे कार्य करती हैं, उसमें किन लोगों की भूमिका होती है, किन लोगों के क्या कार्य होते हैं, तो ये आज हम लोग देखने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे विधायक की। विधायक कौन होते हैं? तो देखिए, विधानसभा में सदस्य को विधायक यानी कि MLA कहा जाता है। जो विधायक होते हैं उन्हें MLA बोलते हैं, ठीक है। और ये विधानसभा में बैठते हैं, यानी कि विधानसभा के जो सदस्य हैं उन्हें क्या बोलते हैं? विधायक। और इंग्लिश में बोलते हैं MLA. इसका फुल नेम होता है मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी कि विधानसभा के सदस्य को विधायक कहते हैं। एक का चुनाव जनता द्वारा किया जाता है, ठीक है। यह मिलकर सरकार का गठन करते हैं। अब जैसे देखिए, आपको समझने के लिए, जैसे मान लीजिए दिल्ली में विधानसभा का चुनाव है, तो होता क्या है कि दिल्ली में सत्तर सीटें हैं और जब भी चुनाव होता है तो पार्टियां अपने अपने उम्मीदवार खड़ी करती हैं, ठीक है। तो उसमें से जिस क्षेत्र से जो व्यक्ति चुना जाता है उसको विधायक कहते हैं। और ये जाके बैठता कहाँ है? विधानसभा में, ठीक है। तो जो विधानसभा है उसके जितने भी सदस्य, यानी कि सत्तर सदस्य होंगे, तो सत्तर के सदस्य को सत्तर के सत्तर को क्या बोलते हैं? विधायक बोलते हैं। और जिस बहुमत, यानी जो जिस पार्टी को बहुमत मिलता है उसी का मुखिया जो होता है उसको मुख्यमंत्री बोलते हैं, जो वो पार्टी का नेता होता है। आगे देख लेते हैं निर्वाचन क्षेत्र क्या होते हैं, ठीक है। तो देखिए, अब जैसे दिल्ली की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे कुल सत्तर अगर विधायक चुने गए तो यानी सत्तर क्षेत्रों से चुने गए तो सत्तर निर्वाचन क्षेत्र हो जाते हैं। तो आइए समझते हैं, इसका अर्थ एक निश्चित क्षेत्र से है, यहाँ रहने वाले सब मतदाता अपना प्रतिनिधि चुनते हैं। उदाहरण एक, यह कोई पंचायत या का वार्ड या वह क्षेत्र हो सकता है जो विधानसभा सदस्य चुनता है, ठीक है। यानी कि एक निश्चित क्षेत्र होता है और उस क्षेत्र के जो वोटर्स हैं, जो मतदाता हैं, वो अपना प्रतिनिधि चुनते हैं। यानी कि जब चुनाव होता है तो उन्हीं क्षेत्रों के जितने भी वोटर्स होंगे वो उस क्षेत्र के जो उम्मीदवार हैं उसको अपना वोट देते हैं, ठीक है। और ये कोई भी क्षेत्र हो सकता है, चाहे पंचायत का वार्ड हो, ठीक है। और इसमें जो चुने जाते हैं उनको विधानसभा सदस्य कहते हैं। राज्यों को निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा जाता है और प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र का एक विधायक होता है। जैसे राज्य है तो जैसे दिल्ली है तो दिल्ली को सत्तर निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया गया और हर क्षेत्र से क्या होगा, एक जो चुना जाएगा नेता वो विधायक कहलाएगा।
अब देख लेते हैं सत्ता पक्ष और विपक्ष क्या होते हैं। कहाँ जहीं जहाँ भी सरकारें बनती हैं वहाँ देखिए जो सत्ता में होता है, जो सरकार चला रहा होता है उसको सत्ता पक्ष बोलते हैं, और जो अपोजिट में होता है यानी जो दूसरे नंबर की पार्टी होती है वो जो है विपक्ष में बैठती है। तो देखिए सत्ता पक्ष समझ लेते हैं जिस राजनीतिक दल के विधायक बहुमत में जीत जाते हैं। जैसे पिछले चुनाव में दिल्ली में आम आदमी पार्टी के सबसे ज़्यादा विधायक चुने गए थे, ठीक है। तो क्या हुआ कि वह सरकार बनाते हैं और मुख्यमंत्री उसी दल का होता है, इसे सत्ता पक्ष या सत्तारूढ़ पार्टी कहते हैं। जैसे पिछला जो चुनाव हुआ था उसमें आम आदमी पार्टी को 67 सीटें मिल रही थी 70 में से, ठीक है, और विपक्ष में बीजेपी को केवल 3 सीटें मिली थी। तो ऐसे में जिसको सबसे ज़्यादा सीटें मिली वो क्या किया कि उसमें जो अपना नेता चुना, जिसमें अरविंद केजरीवाल चुने गए और वो मुख्यमंत्री हैं और वो सरकार चला रहे हैं, यानी कि जो सरकार चला रहा है, ठीक है, उसको सत्तारूढ़ पार्टी बोलेंगे या सत्ता पक्ष बोलेंगे, ठीक है। और जैसे विरोधी पक्ष यानी विपक्ष जो बोलेंगे, तो जैसे बीजेपी जो है 3 सीटें जीती थी तो दूसरी पार्टी थी वो, तो वो विपक्ष में बैठी है। विपक्ष का क्या काम होता है कि वो सरकार से जवाब सवाल करती है। तो विरोधी पक्ष क्या है कि अन्य जीते हुए विधायक क्या कहलाते हैं, विरोधी पक्ष कहलाते हैं। राज्य का राज्यपाल मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेगा। देखिए जो राज्यपाल होता है वो केंद्र सरकार का प्रतिनिधि होता है, कहाँ पे, राज्यों में। और वो क्या करता है कि राज्यों में सरकारें कैसा काम कर रही है तो उन सब की सूचना को केंद्र सरकार तक, यानी कि कह सकते हैं प्रधानमंत्री तक, राष्ट्रपति तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। तो जो राज्यपाल होते हैं वो मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है और शपथ दिलाता है। बात कर लेते हैं बहुमत। बहुमत क्या होता है, तो देखिए इसका आशय ऐसी स्थिति से होता है जब किसी समूह के आधे से अधिक संख्या में लोगों किसी निर्णय या विचार से सहमत हो, इसे साधारण बहुमत भी कहा जाता है। बहुमत यानी कि जिसके तरफ सबसे ज़्यादा मत पड़े, बहुमत, बहु का मतलब होता है बहुत और मत मतलब वोट, मतलब जिसके तरफ सबसे ज़्यादा वोट पड़ेंगे, यानी कि अगर मान लीजिए दिल्ली में चुनाव हुआ तो उसमें बहुमत यानी कि आधे से अधिक, ठीक है, तो जिस पार्टी को आधे से अधिक सीटें मिलेंगी वो सरकार बनाएगी और उसको बहुमत की सरकार कहेंगे, ठीक है। तो बच्चों ये थी आज की आपकी क्लास जो कंप्लीट होती है। I hope video आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो सारी की सारी मिलती रहे। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसके साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।